सो हाय दोस्तों, वेलकम बैक। आपका बहुत बहुत स्वागत है फिर से इस कोर्स के अंदर। तो जैसा कि हमने लास्ट क्लास में सीखा था कि किस तरह से एक थंबनेल को बनाया जाता है, तो एक बेसिक सी एक्टिविटी थी। उम्मीद करता हूँ कि आपने प्रैक्टिस करा होगा। अगर आप प्रैक्टिस करते जाएंगे तो अच्छे से सीखते जाएंगे और आप प्रोफेशनली वर्क कर पाएंगे। आपको सारा बताया जाएगा कि कहाँ से आप काम ले सकते हैं और कितना आप कमा सकते हैं। तो आज भी हम कुछ बेसिक से ही शुरू करेंगे। हम ये सीखेंगे कि किस तरह से मल्टीपल फाइल्स, मतलब बहुत सारी फाइल्स को एक साथ Photoshop में खोला जाता है। क्योंकि आज मैं एक टेक्निक की बात करने वाला हूं जो है तो बहुत सिंपल, लेकिन उससे आप बहुत सारे काम कर सकते हैं। इसके बीच में Photoshop की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसको हम कहते हैं कंटेंट अवेयर, वो भी इन्वॉल्व है। तो चलिए हम देखते हैं कि किस तरह से हम मल्टीपल फाइल्स को Photoshop में खोलते हैं। तो प्लीज एंड तक जुड़े रहिएगा ताकि आपको प्रॉपरली एक कॉन्सेप्ट जो आपको बताया जा रहा है वो अच्छे से समझ आए। और अगर कुछ ना समझ आए या फिर आप कुछ ऐड करवाना चाहते हैं इस कोर्स में तो प्लीज़ हमें बताइएगा। तो सबसे पहले मुझे फाइल्स खोलनी है मल्टीपल, तो उसके लिए मैं फाइल मेन्यू में जाता हूँ और यहाँ पर आपको दिखेगा ओपन। मैं ओपन पे क्लिक करूँगा तो बेसिकली मेरे पास डाउनलोड्स में वो फाइल है। तो जो फाइल्स मैं यूज़ करने वाला हूँ वो सारी फाइल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक मिल जाएगा, तो आप उनको वहाँ से यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली ये कुछ फाइल्स हैं जो कि आज हम यूज़ करने वाले हैं। तो मैं सबको सिलेक्ट कर लेता हूँ। किस तरह से मैंने सिलेक्ट करा है, मैं एक लास्ट वाली इमेज को सिलेक्ट करता हूँ सबसे पहले, या फिर फर्स्ट वाली इमेज को भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसको भी मुझे सिलेक्ट करना है और इनके बीच वाली सारी इमेजेस को मुझे सिलेक्ट करना है। तो उसके लिए मैं शिफ्ट को होल्ड करूँगा और उसके बाद यहाँ पे क्लिक करूँगा तो उस रेंज के बीच में जितनी इमेजेस हैं वो सारी सिलेक्ट हो जाएंगी। और उसके बाद मैं ओपन पे क्लिक करूँगा तो ये सारी इमेजेस एक एक करके यहाँ पर ओपन हो जाएंगी। तो सबसे पहले जिस टेक्निक की मैं बात करने वाला था वो बहुत सिंपल है दोस्तों, और उससे ही हम बहुत सारी एडवांस चीजें करेंगे। तो सबसे पहले हम इसको क्रॉप करके देखते हैं। तो यहाँ पर आप जाएंगे वन टू थ्री फोर फाइव, जो फिफ्थ टूल है आपका ये क्रॉप टूल है। मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि इस तरह के बॉर्डर्स आ गए हैं और इसे हम क्रॉप कर सकते हैं। तो सबसे पहले मुझे ये जो एरिया है, जो एक्स्ट्रा एरिया है, उसको हटाना है और सिर्फ जो हमारी इमेज है उसको रखना है। तो उसके लिए मैं किसी भी हैंडल पे क्लिक करके ड्रैग करूंगा लेफ्ट माउस बटन से, तो आप देखेंगे कि ये अपने आप को एडजस्ट करेगा और इस तरह से हम इसको क्रॉप कर सकते हैं।
अगर मैं यहाँ पे ओके कर दूंगा या फिर एंटर को प्रेस करूंगा तो ये ऑटोमेटिकली क्रॉप हो जाएगा। तो इस तरह से ये हो गया नॉर्मल क्रॉप। तो एक नॉर्मल क्रॉप हम इस तरह से करते हैं। उसके बाद मैं कंट्रोल Z करता हूँ। दोस्तों कंट्रोल Z का मतलब है अंडू। आप अंडू एडिट मेन्यू में से भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन ही आपका अंडू है और उसका शॉर्टकट की कंट्रोल Z है। इसी तरह से अगर आप रीडू करना चाहते हैं किसी भी चीज़ को तो आपका शॉर्टकट की होगा शिफ्ट कंट्रोल प्लस Z। तो इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं इन कीज़ को। तो मैं फिर से जाता हूँ क्रॉप टूल में। तो हमें यहाँ पर जैसे कि हमारे क्लाइंट को चाहिए एच डी इमेज, तो एच डी इमेज की रेजोल्यूशन होती है 1920 बाई 1080। तो अगर मैं इसको इस तरह से सेट करने जाऊंगा तो ये प्रॉपरली सेट नहीं होगी, उस हिसाब से क्रॉप नहीं होगा। तो हमें इसको प्रॉपरली 1920 1080 के बीच में क्रॉप करना है, तो किस तरह से करेंगे? तो इसी तरह से कल हमने देखा था ऑप्शंस बार। ऑप्शंस बार क्या था दोस्तों? ऑप्शंस बार था कि जो टूल है हमारा सिलेक्टेड, उसके जो ऑप्शंस होंगे वो ऑप्शन बार में होंगे। मतलब किसी भी टूल को कस्टमाइज करना है तो मैं कस्टमाइज करूंगा ऑप्शंस बार में जाके। तो इसी तरह से मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ क्रॉप टूल को और यहाँ पे क्लिक करूंगा तो मेरे पास यहाँ पे ऑप्शन बार में ऑप्शंस आ जाते हैं। तो ये फर्स्ट वाला आप देखेंगे तो इसके बीच में हमें काफ़ी सारे ऑप्शंस मिले हुए हैं, जैसे कि रेशियो हो गया, फिर डब्ल्यू एच रेजोल्यूशन मतलब कि विथ हाइट एंड रेजोल्यूशन के हिसाब से अगर हमें क्रॉपिंग करनी है तो हम यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पर काफ़ी सारी रेशियोज दी गई हैं, ओरिजिनल रेशियो को मेंटेन करना है, मतलब कि जो अभी इमेज की रेशियो है उसको मेंटेन करना है तो हम यहाँ से कर सकते हैं। फिर हमें साइजेस दिए गए हैं यहाँ पे, तो इस तरह से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे कि मुझे इसको 1920 1080 में इसको क्रॉप करना है तो उसके लिए मैं इसको सिलेक्ट करूँगा और उसके बाद यहाँ पे विथ को डालूंगा। तो विथ कितनी है 1920 पिक्सल्स, पीएक्स, पिक्सल के लिए पीएक्स हमेशा लिखते हैं यहाँ पे। और उसके बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ दूसरे बॉक्स में जो इसकी हाइट होगी, तो ये होगी 1080। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो क्रॉप है वो उस हिसाब से सेट हो गया है। तो दोस्तों उसके बाद हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो जितना मर्जी हम इसको छोटा बड़ा कर ले, जो फाइनल हमारी साइज होगा वो हमारा आएगा 1920 1080। तो उसके हिसाब से अगर मैं इसको इस तरह से सेट करूं और मैं इसको थोड़ा सा रोटेट कर लेता हूं, अगर साइड पे मैं जाके लेफ्ट माउस बटन से ड्रैग करूंगा तो ये रोटेट होगा। और इसी तरह से हम इसको इमेज को क्रॉप कर सकते हैं और यहाँ पर मैं ओके कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि जो हमारी इमेज है वो 1920 बाई 1080 में क्रॉप हो चुकी है और काफ़ी अच्छी इमेज हमारी आई है। तो इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं। तो उसके अगर आगे हम बढ़ते हैं और यहाँ पे मैं कंट्रोल Z दबाता हूँ और कंट्रोल ज़ीरो दबाऊंगा, तो दोस्तों अगर कंट्रोल ज़ीरो आप दबाते हैं तो जो इमेज होगी आपकी वो ऑटोमेटिकली फिट हो जाएगी जो आपकी Photoshop की स्क्रीन है, सो दैट कि आप प्रॉपरली उसको अच्छे तरीके से देख सकें। तो यहाँ पर अगर मैं नीचे की तरफ जाऊँगा तो लेफ़्ट साइड के ऊपर आपको दिखेगा कि 27.18% लिखा हुआ है, मतलब कि जो इसकी जूम लेवल है इस टाइम पे वो 27.18% है। मतलब कि अगर 100% पे इसको देखना है तो कंट्रोल वन हमें प्रेस करना होगा। अगर हम कंट्रोल वन प्रेस करते हैं तो ऑटोमेटिकली ये 100% पे हो जाएगी और आप देख सकते हैं कि ये कितनी बड़ी इमेज है। इसको अगर फिट करके देखना है हमें कंट्रोल ज़ीरो प्रेस करेंगे तो इस तरह से ये फिट हो जाती है हमारी स्क्रीन के ऊपर, सो डैट कि हम प्रॉपरली इसको देख सकें और काम कर सकें। तो अभी तो दोस्तों आपने देखा कि जब हम क्रॉप करते हैं तो यहाँ पर क्रॉप करने के बाद मैं ओके कर देता हूँ। तो फिर से अगर मैं क्रॉप करने जाता हूँ तो मेरे पास ये सारी इमेज अवेलेबल है जो हमने क्रॉप करी थी। बट अगर मुझे इसको डिलीट करना है तो डिलीट करने के लिए यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन है कि डिलीट क्रॉप्ड पिक्सल्स। इसका ये कहने का मतलब है जिस एरिया को हमने क्रॉप करा है, जो एरिया हमारी इमेज में हम नहीं रखना चाहते वो डिलीट हो जाए। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और ओके करूँगा तो आप देखेंगे कि दोबारा अगर क्लिक करता हूँ तो हमारी इमेज उतनी ही रहेगी, हमारे जो प्रीवियस पिक्सल्स थे या प्रीवियस इमेज थी वो वापस नहीं आएगी। तो इसलिए हमें फिर अंडू करना पड़ेगा इसको वापस लाने के लिए। तो अंडू के लिए कंट्रोल जेड आपको प्रेस करना होता है तो उससे ये वापस आ जाती है। इसी तरह से चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास इमेज है माउंटेन्स। तो मेरे पास जो रिक्वायरमेंट है उसके बीच में हमें इसको एक्सटेंड करना है। तो बेसिकली मुझे इसकी विड्थ को बढ़ाना है, तो मैं कैसे बढ़ा सकता हूँ? तो उसके लिए मुझे कंट्रोल माइनस प्रेस करना होगा। कंट्रोल माइनस से जो हमारी इमेज है वो जूम आउट होती है, मतलब कि छोटी हो जाएगी दिखने में। वैसे वो छोटी नहीं होगी लेकिन दिखने में वो छोटी हो जाएगी। तो उससे अब आप देख सकते हैं कि हमारे पास इस टाइम ये वाली इमेज है और इसको मुझे एक्सटेंड करना है किस तरफ को, हमें इसकी विड्थ बढ़ानी है। तो सबसे पहले मैं जो हमारी डायमेंशंस थी जो हमने पहले डिसाइड करी थी उनको हम क्लियर कर देते हैं। क्लियर करने के लिए यहाँ पे क्लियर पे क्लिक करूँगा।
तो आप देख सकते हैं कि अब हमारी डायमेंशंस नहीं है तो इसको हम जैसे मर्जी मॉडिफाई कर सकते हैं। मैं इस इमेज को पूरा इस तरह से नॉर्मल सेलेक्ट कर लेता हूँ और नॉर्मल सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पे इसको एक्सटेंड करूँगा। तो आप देखेंगे कि हम इसको ओके कर देंगे। तो यहाँ पर इस टाइम वाइट वाला एरिया आ गया है, बट हमें क्या चाहिए था कि यहाँ पर इस इमेज को एक्सटेंड करना है। हमें वाइट एरिया नहीं चाहिए, हमें पूरी की पूरी इमेज ही चाहिए। यहाँ पे राइट साइड के ऊपर भी क्रिएट हो जाए ऑटोमेटिकली इमेज। किस तरह से हम करेंगे उसके लिए, तो मैं कंट्रोल जेड प्रेस करता हूँ, दोबारा से अंडू हो गया है और उसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आप ऊपर की तरफ आएंगे तो यहाँ पे हमारे पास आ जाता है कंटेंट अवेयर, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद मैं इसको एक्सटेंड करता हूँ राइट की तरफ। तो आप देख सकते हैं कि फिर से वाइट आ रहा है। तो वाइट आने का इस टाइम पे क्या रीज़न है आप जानते हैं, क्योंकि यहाँ पर लॉक लगा हुआ है। अगर लॉक ना लगा होता तो ये वाइट कभी नहीं आता। बट आप देख सकते हैं कि इसने यहाँ पर काफ़ी सारी इमेज को भी जनरेट कर दिया है। वो जनरेट जो इमेज हुई है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू हुई है। मैं मान सकता हूँ कि यहाँ पे थोड़ी सी खराबी है और इसको हम बेहतर बना सकते हैं। आगे आगे हम सीखेंगे कि किस तरह से इसको बेहतर बना सकते हैं। पर अभी के लिए आपको क्रॉप टूल सीखना है, तो क्रॉप टूल के लिए सबसे पहले आपको इस तरह से सीखना होगा। जैसे जैसे हम और टूल सीखते जाएंगे इसको और बेहतर बनाते जाएंगे। तो चलिए अब अगली इमेज की तरफ जाते हैं, अगली एग्जाम्पल की तरफ जाते हैं। तो इधर आप देख सकते हैं कि लेक है, तो हमें इसको भी वैसे ही एक्सटेंड करना है। तो इसको लेफ्ट की तरफ एक्सटेंड करते हैं। ये बेसिकली मैं इसलिए कर रहा हूँ कि आपको अच्छे से समझ आ सके कि हो क्या रहा है। तो हमने इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर लिया है लेफ्ट की तरफ और थोड़ा सा ऊपर की तरफ भी एक्सटेंड कर लेते हैं, सो that कि ये ऊपर की तरफ भी थोड़ा सा एक्सटेंड हो जाएगा इससे। और उसके बाद यहाँ पे हमेशा कंटेंट अवेयर को ऑन रखना है। ऑन रखने के बाद मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और ये कमिट हो जाएगी सारी चेंजेस। थोड़ी देर में ये रीड कर लेगा कि यहाँ पर क्या होना चाहिए, तो उसके हिसाब से हमें कुछ रफली बना के दे देगा। कई बार ये इतना अच्छा काम कर जाता है कि बहुत ही अच्छा रिजल्ट आ जाता है और हमें इसको छेड़ने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। बट आप देख सकते हैं कि थोड़ी सी प्रॉब्लम्स हैं यहाँ पर। बाकी इसने जो हमारे क्लाउड्स हैं उसको बहुत अच्छे तरीके से मिमिक करा है और बहुत ही अच्छी तरीके से इमेज को बनाया है। थोड़ा बहुत हम इसको रिपेयर कर सकते हैं बाद में। तो इसी तरह से मैं इसमें एक और टूल को ऐड करना चाहता हूँ। अगर मैं कंट्रोल जेड दबाऊंगा तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे एक सीधी लाइन है। तो इसको हम अगर स्ट्रेट करना चाहते हैं, जो हमारी इमेज के अलाइनमेंट है उसको इसके हिसाब से लगाना चाहते हैं, तो हमारे पास एक टूल आता है स्ट्रेटन।
अगर मैं स्ट्रेटन पे क्लिक करता हूँ और उसके बाद ये हमारा स्ट्रेटन टूल ऑन हो गया है, ये क्रॉप टूल का ही पार्ट है। और उसके बाद मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा एक साइड पे उस लाइन के और फिर दूसरी साइड पे क्लिक करूँगा। तो आप देख सकते हैं कि इसको इसने पूरी सीधी लाइन पे रख दिया है। अगर मैं कमिट कर दूं चेंजेस को तो आप देख पाएंगे थोड़ी देर के अंदर हमारी इमेज प्रॉपरली सेट हो जाएगी। आप देख सकते हैं कि ये फिल हो रहा है। आप देख सकते हैं कि इसने बहुत अच्छा काम करा है। जिस जगह पे कुछ नहीं था वहाँ पे वो चीज़ आ चुकी है। और अगर मैं कंट्रोल आर प्रेस करता हूँ तो हमारे रूलर्स खुल जाएंगे, इनको हम रूलर्स कहते हैं। और अगर यहाँ पे क्लिक करके एक लाइन को नीचे लेकर आता हूँ तो आप देखेंगे कि जो हमारा ये पुल था ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन पे आ गया है। पहले ये स्ट्रेट लाइन पे नहीं था। अगर मैं कंट्रोल जेड प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि अगर मैं अब नीचे लेकर आता हूँ गाइड को तो आप देख सकते हैं कि ये इतना फ़र्क था। लेकिन अगर मैं स्ट्रेटन को यूज़ करता हूँ तो ये ऑटोमेटिकली स्ट्रेट हो जाएगा और आप देख सकते हैं कि पूरी तरह से ये लाइन पे आ गया है और ये एरियाज खाली हो गए हैं साइडों के और इनको फिल करेगा हमारा कंटेंट अवेयर। तो मैं कमिट करता हूँ चेंजेस को और थोड़ी देर में फिर से हमारा रिजल्ट यहाँ पर शो हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा रिजल्ट आया है और हमारा जो इमेज है वो भी सीधी हो गई है। इसी तरह से हम अब अगली इमेज की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर हमारी ये वाली इमेज है, इसको हम एक्सटेंड करते हैं सो that कि इस चिड़िया के आगे भी थोड़ा सा एरिया हो और चिड़िया हमारी बिल्कुल सेंटर की तरफ आ जाए। और मैं इस कॉम्पोजिशन को भी थोड़ा सा चेंज करना चाहूँगा सो that कि जो हमारा गोल्डन रेशो पॉइंट है, गोल्डन रेशो मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके पास काफ़ी सारे स्टेंसिल आ जाते हैं, जैसे कि अभी रूल ऑफ थर्ड सिलेक्टेड है। इस, इसी तरह से यहाँ पे जो बाकी के स्टेंसिल्स हैं उनका भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा गोल्डन स्पाइरल का, इस तरह से। तो इस स्टेंसिल को हम रोटेट कर लेते हैं। रोटेट करने के लिए मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और उसके बाद आ जाता है साइकिल ओरिएंटेशन, जिसका शॉर्टकट की है शिफ्ट ओ। तो हम शिफ्ट ओ को प्रेस करके भी इसको रोटेट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जहाँ पर भी आपको ये अच्छा लगे उसके हिसाब से आप इसकी सेटिंग कर सकते हैं। तो मैं इसको इस तरह से सेट करना चाहता हूँ कि जो हमारी ये वाला पॉइंट है वो हमारी बर्ड की आंख की तरफ आए, तो उसके लिए हमें थोड़ा सा इसको छोटा करना होगा। तो उसके लिए मैं इस तरह से इसको यहाँ पर ले आता हूँ और इसको हम रोटेट करते हैं।
थोड़ी सी कंपोजिशन को चेंज करने के लिए, और उसके बाद क्लिक एंड ड्रैग करेंगे तो आप देख सकते हैं कि इस तरह की हमारी इमेज आ जाएगी। और उसके बाद मैं ओके कर देता हूँ यहाँ पर। तो आप देखेंगे कि ये फिल करके हमें एक नया कंटेंट देगा। तो देखते हैं कि किस तरह का रिज़ल्ट आता है। तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट आया है इसका और थोड़ी सी प्रॉब्लम्स हैं उनको हम बाद में सॉल्व कर सकते हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि इमेज के हिसाब से हर इमेज डिफरेंट है और हर इमेज का जो इम्पैक्ट होगा, जो हर इमेज का आप देख सकते हैं रिज़ल्ट होगा वो डिफरेंट आएगा। तो उसके हिसाब से हमारे पास और बहुत सारे टूल्स हैं उसको सेट करने के लिए और मेरे हिसाब से ये काफ़ी अच्छी आई है। और ये सारी इमेजेस आपको डिस्क्रिप्शन में इनके लिंक्स मिल जाएंगे और आप DOWNLOAD कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं और अपने रिज़ल्ट को शेयर कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ आया होगा। उसके बाद हमारे थोड़े से और टूल्स हैं जो कि क्रॉप टूल से ही रिलेटेड हैं। तो क्रॉप टूल के अंदर अगर मैं इमेज के बीच में जाऊँ तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये एक बुक है और इसको हम क्रॉप करना चाहते हैं तो कैसे क्रॉप करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसको क्रॉप करने जाऊंगा तो ये प्रॉपरली क्रॉप नहीं होगी। तो इसको क्रॉप करने के लिए हमें ज़रूरत है पर्सपेक्टिव की। तो पर्सपेक्टिव का हमें किस तरह से यूज़ करना है, तो सबसे पहले मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो कैंसिल हो जाएगा, या एस्केप की को आप प्रेस कर दीजिए। तो उसके बाद आप क्रॉप टूल में जाएंगे और क्लिक करके होल्ड करेंगे तो आपके पास काफ़ी सारे टूल्स आपको दिख जाएंगे। इसमें आपका आ जाता है पर्सपेक्टिव क्रॉप टूल, इसको सिलेक्ट करिए और उसके बाद आप क्लिक एंड ड्रैग करिए तो ऑटोमेटिकली आपके पास एक ग्रिड आ जाएगी। और मैं जूम कर लेता हूं, तो जूम करने के लिए आपको प्रेस करना है कंट्रोल प्लस इस तरह से, और उसके बाद हम इसको क्रॉप करते हैं। क्रॉप करने के लिए आप क्लिक एंड ड्रैग करेंगे सारे पॉइंट्स को, जैसे कि मैं इसको ड्रैग करना चाहता हूं और इस तरह से इसको ड्रैग करेंगे और सारे कॉर्नर्स को मैच करवाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये बहुत अच्छे से हमारी मैचिंग हो गई है और ये हमारी एक सिलेक्शन बन गई है इस तरह से। और उसके बाद मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा या फिर इसको कमिट करने के लिए एंटर मारूंगा तो हमारा रिजल्ट आ जाएगा। आप देख सकते हैं कि ये इमेज सीधी हो चुकी है, हमारी बुक आ चुकी है। तो इसके लिए इस तरह की चीज़ों के लिए आपका यूज़ होता है पर्सपेक्टिव क्रॉप टूल। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सब कुछ समझ आया होगा और आप इसकी प्रैक्टिस भी करेंगे, अपने रिजल्ट को शेयर भी करेंगे। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम्स भी आएंगी उसको भी शेयर करेंगे सो that कि हम उनको सॉल्व कर सकें। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और bell icon को प्रेस करिएगा सो that कि आपको नोटिफिकेशन अगली क्लासेस की भी मिलती रहे। और अगर कोई डाउट आता है तो प्लीज़ पूछिएगा और टेलीग्राम के चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको सारी की सारी जो प्रॉब्लम्स हैं वहाँ पे सॉल्व करवा दी जाएं आपकी, और कमेंट के बीच में भी आप बता सकते हैं। तो चलिए कल मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching.